जहां तुम्हारी सारी धार्मिक पुस्तकें छपती हैं, प्रूफ रीडिंग होती हैं, उस छापे खाने में सारे के सारे पढ़ने वाले, छापने वाले, वो सभी वैसे ही तो रह जाते हैं, कोरे के कोरे। जो तुम्हारे धार्मिक स्थल हैं उनमें जितने भी व्यक्ति पाठ पूजा करते हैं, आरतियां करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, सुबह शाम वहीं पड़े रहते हैं, उन्हें तो बुद्धत्व उपलब्ध नहीं होता। ध्यान से देखना, जो लोग तीर्थों में ही रहते हैं, क्या उन्हें बुद्धत्व उपलब्ध हुआ? नहीं। तुम मेरे पास भी आकर यहीं पर इकट्ठा होकर बैठे हो, तो तुम क्या सोचते हो यहां सभी को एक सा फल मिलता है? नहीं। धर्म कभी भी सामूहिक नहीं घटता, बुद्धत्व कभी भी सामूहिक नहीं घटता, सत्य कभी भी सामूहिक नहीं घटता। कभी तुमने सुना कि कृष्ण के पास जितने भी व्यक्ति थे सभी धार्मिक हो गए? क्या बुद्ध महावीर के पास जितने भी व्यक्ति आते थे सभी धार्मिक हो गए थे? नहीं। धर्म सत्य हमेशा व्यक्ति में घटता है, सामूहिक कभी नहीं घटता। क्या आकाश में सारे ही तारे सूर्य के समान या चांद के समान चमकते हैं? नहीं। बुद्धत्व की एक अलग अवस्था है और बुद्धत्व को तुम बौद्ध धर्म से मत जोड़ लेना। मैं बार-बार बुद्धत्व की बात करता हूं, तो ये मत सोच लेना कि मैं तुम्हें बौद्ध धर्म सिखा रहा हूं। नहीं, मेरी बात का बौद्ध धर्म से कोई लेना देना नहीं है। बुद्धत्व का तात्पर्य बिल्कुल वही है जो गीता में प्रज्ञावान का है, जो ज्ञानी का है, जो परमहंस का है, जो मस्त का है, जो दीवाने का है।